सो वेल बच्चों, अर्ली मैन जो है वो अब तक में फार्मिंग की शुरुआत कर चुका था, विलेजेस में रहना उसने शुरू कर दिया था और वो घर बनाना सीख चुका था। उसने जानवरों को भी जो है पालना शुरू कर दिया था और साथ ही साथ अब जो है चूंकि उसे दू-, लंबी दूरी तक ट्रैवल करना पड़ता था तो इसके लिए उसने जो है व्हील, आ, उसने जो है पहले बोट का आविष्कार किया और बोट का यूज किया उसने वाटर ट्रेवल के लिए, और फिर जो है उसने व्हील का भी आविष्कार किया और अब वो जो है लैंड पर ट्रेवल करने के लिए व्हील का, व्हील लगे हुए कार्ट का प्रयोग करने लगा, व्हील्ड कार्ट का प्रयोग करने लगा। अब इसके बाद अगला जो एक इंपॉर्टेंट स्टेज आता है अर्ली मैन के लाइफ में, that is the iron age, लोहे का age. Now the early man noticed that some hard substances melted in fire and changed their shapes. आदिम मानव ने या फिर अर्ली मैन ने नोटिस किया कि कुछ जो है बहुत ही कठोर पदार्थ ऐसे थे जो आग में पिघल जाते थे और अपने शेप या आकार को बदल लेते थे। Now those were metals. तो वो जो हार्ड सब्सटेंसेस जो कि फायर में मेल्ट करके अपना शेप चेंज कर लेते थे, वो हार्ड सब्सटेंसेस क्या थे? Those were metals, वो मेटल्स थे। Which he started molding in the shapes of tools, जिसको कि उसने जो है औजारों के शेप में ढालना शुरू किया। किसने शुरू किया? अर्ली मैन ने। ऑलराइट, तो अर्ली मैन जो है उसने इन मेटल्स को नोटिस किया जो कि आग में डालने पर पिघल जाते थे और अपना शेप बदल लेते थे, लेकिन ठंडा होने के बाद वो फिर से हार्ड हो जाते थे, राइट। तो ये जो मेटल्स थे इसको अर्ली मैन ने जो है अब टूल्स के शेप में ढालना शुरू कर दिया, मोल्ड करना जो है शुरू कर दिया। He found that these tools were better than the tools made of stone, wood or bones. उसने पाया कि ये टूल्स जो थे, ये औजार जो थे वो पत्थर, लकड़ी या हड्डियों से बने टूल्स की तुलना में बेहतर थे। Now, copper was the first metal used by man. पहला मेटल जो कि मैन ने यूज किया वो था copper. Later on iron was more commonly used. बाद में आकर लोहा जो है वो आमतौर पर प्रयोग होने लगा था। Now the life of the early man became more comfortable. तो अब मेटल के बने टूल्स के इन्वेंशन के बाद, यानी कि धातु से बने हुए औजारों के इन्वेंशन के बाद, अर्ली मैन का लाइफ जो है वो ज़्यादा कंफर्टेबल हो गया था। अब ये it was more comfortable. With time the population started increasing. समय के साथ जनसंख्या बढ़ने लगी।
Small settlements turned into big villages and then into towns and cities. छोटे जो सेटलमेंट थे मोहल्ले टाइप के, ये जो है बड़े गांवों में बदले और फिर जो है नगर और शहरों में बदले। Various rules and laws were made for leading a peaceful life. कई जो है नियम और कानून बनाए गए थे शांतिपूर्ण जीवन जीने के लिए। The people started taking up different occupations. लोगों ने जो है अब अलग-अलग पेशा, अलग-अलग ऑक्यूपेशन चुनना शुरू कर दिया था। Man continued to make progress. इंसान ने तरक्की करना जारी रखा। He invented new means of transport like the bicycle, scooter, car, bus, train, ship and aeroplane. उसने जो है यातायात के नए साधनों का आविष्कार किया, जैसे कि cycle, scooter, car, bus, train, ship और aeroplane. All these new inventions have made modern man's life very comfortable. इन सभी नए आविष्कारों ने आधुनिक मानव के जीवन को, मॉडर्न मैन के जीवन को काफी आरामदेह बना दिया है, काफी कंफर्टेबल बना दिया है। तो इस तरीके से जो है कैंप में जो है जो टीम लीडर हैं वो कहानी सुना रहे थे बच्चों को अर्ली मैन के लाइफ की। वो आगे कहते हैं, so this is the story of the early man. तो ये जो है अर्ली मैन की कहानी है, आदिम मानव की कहानी है। It teaches us that courage and determination always help us to achieve great heights. यह हमें सिखाता है कि हिम्मत और दृढ़ निश्चय, डिटर्मिनेशन, ये हमेशा हमें बड़ी ऊंचाई को हासिल करने में मदद करते हैं। Even though we have everything today, the only things which save us from the fury of nature are our courage and determination. यद्यपि आज हमारे पास सब कुछ है, लेकिन एक ही चीज जो कि हमें प्रकृति के खौफ से, प्रकृति के क्रोध से बचाती है, वो है हमारी हिम्मत और हमारा डिटर्मिनेशन, हमारा दृढ़ इच्छा शक्ति। Look at those dark clouds approaching us. उन काले बादलों को देखो हमारी तरफ आते हुए। Let us go back to the camp before it starts raining. चलो हम लोग कैंप वापस चलते हैं इससे पहले कि बारिश शुरू हो जाए। The group leader pointed out at the approaching dark clouds with a smile. Group leader ने उनकी तरफ आ रहे काले बादलों की तरफ मुस्कुराते हुए इशारा किया। Everyone rushed down the hill towards the safe tents set up near the river bank. सब जो है तेजी में पहाड़ी से जो है उन सुरक्षित टेंट्स की तरफ बढ़ चला जो कि नदी के किनारे लगाया गया था। तो वेल बच्चों, प्रकृति और उसके भाई के कैंपिंग की कहानियों के साथ जो है हम लोगों ने अर्ली मैन के लाइफ के बारे में काफ़ी कुछ सीखा। हमने इस चैप्टर में सीखा कि अर्ली मैन जो था उसने खेती करना सीखा और रिवर बैंक के पास जो है वो सेटल डाउन हुआ, वहीं पर वो बस गया। उसने जो है जानवरों को डोमेस्टिकेट करना शुरू किया, यानी कि उन्हें पालतू बनाना शुरू किया। राफ्ट और स्लेजेज ये जो है सबसे पहले वाले जो है यातायात के साधन थे। पहिए के आविष्कार ने अर्ली मैन के जीवन में बड़ा परिवर्तन लाया। अर्ली मैन ने फिर मेटल का भी डिस्कवरी किया, उसने मेटल को भी डिस्कवर किया और उसका टूल्स बनाने में प्रयोग किया। तो वेल बच्चों, that's the end of the chapter. I hope आपको ये पूरी तरह से समझ में आ गया होगा और आप इस पर बेस्ट क्वेश्चन आंसर भी कर सकते हैं। Thank you, bye bye.